Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the medicines and treatment for a AMENORRHOEA. AMENORRHOEA की ट्रीटमेंट हम कैसे कर सकते हैं, उसके लिए किस तरह से डायग्नोसिस होता है, कौन से मेडिसिन्स वगैरह यूज़ किए जाते हैं एंड क्या प्रॉपर टेक्निक रहती है टू ट्रीट दिस कंडीशन। तो ये सभी के बारे में हम ये वीडियो लेक्चर में डिटेल में स्टडी करेंगे। AMENORRHOEA की जो मेडिकल टर्म है for the condition of absence of menstrual periods और NO PERIODS, कि जिसको हम कहते हैं हिंदी में मासिक धर्म का बंद हो जाना। तो अचानक से ही जो मासिक धर्म मतलब कि जो पीरियड्स अचानक से जो बंद हो जाते हैं, माहवारी का अचानक से बंद हो जाना, तो उसके जो कारण होते हैं, रीजंस, साइन एंड सिम्टम्स वगैरह को हमने पार्ट वन वीडियो लेक्चर में ऑलरेडी डिटेल में स्टडी किया। ये पार्ट सेकंड वीडियो लेक्चर जो है हमारा स्पेशली रहेगा उसकी ट्रीटमेंट और मेडिसिन्स के बारे में कि कैसे इसको हम ट्रीट कर सकते हैं, किस तरह से कंडीशन को मैनेज कर सकते हैं। तो ट्रीट पर से ट्रीटमेंट और मैनेज पर से मैनेजमेंट के किस तरह से हम ये कंडीशन को मैनेज कर सकते हैं या फिर ट्रीट कर सकते हैं, कौन से मेडिसिन्स यूज़ किए जाते हैं, क्या अलग-अलग डायग्नोस्टिक फीचर्स वगैरह यूज़ होते हैं, तो सभी को ये पार्ट टू लेक्चर में हम स्टडी करेंगे। तो पार्ट वन में ऑलरेडी हमने उसके कारण के बारे में सीखा कि what are the reasons for absence of menstrual periods, कि जिसको हम कहते हैं NO PERIODS, कि ABSENCE OF MENSTRUAL PERIOD और there is a NO PERIODS, तो वो कंडीशन को हम कहते हैं मेडिकल टर्म्स में AMENORRHOEA. तो AMENORRHOEA के दो रीजंस होते हैं, एक तो प्राइमरी भी हमने देखा, सेकेंडरी भी देखा कि अचानक से ही मेंस्ट्रुअल पीरियड्स आना बंद हो जाता है या फिर बाय बर्थ ही कुछ प्रॉब्लम है उसके कारण देयर इज़ नो मिनार्की, कि जो फोर्टीन ईयर की एज पे समझो कि हम कंसिडर करें, सिक्सटीन ईयर्स की एज पे कंसिडर करें कि फर्स्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट होगा, बट वो स्टार्ट ही नहीं होता, तो that was the no menarche. तो ये सभी को हमने पार्ट वन में डिटेल में स्टडी किया था। तो this expert lecture by Amar sir, mister Amar M Raval, B Pharm M Pharm in pharmaceutics, PhD Pursuing assistant professor and founder of PharmaRocks, pursuing the PhD from Gujarat Technological University, Ahmedabad, Gujarat. So thank you friends for being a one lakh family of PharmaRocks. आप सभी के सपोर्ट के कारण PHARMAROCKS ने अपने एक लाख से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर कंप्लीट किए हैं, जिसके कारण यूट्यूब ने हमें यूट्यूब क्रिएटर अवार्ड से जो सम्मान मिला है उसके लिए आप सभी के हम बहुत बहुत आभारी है। सो अपडेटेड रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, इसलिए सब्सक्राइब करिए चैनल, प्रेस करिए bell icon, never miss any video of PharmaRocks. PharmaRocks का मोबाइल एप्लीकेशन अवेलेबल है, तो डाउनलोड करिए PHARMAROCKS, एक्सेस करिए study material, test series and video lecture. तो लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, तो ज़रूर से चेक करिए मोबाइल एप्लीकेशन को। तो AMENORRHOEA के जिसको हम कहते हैं absence of menstrual periods in women during her reproductive years, कि जो एज के जिसके अंदर वो हम कह सकते हैं उसकी रिप्रोडक्टिव एज है, रिप्रोडक्टिव ईयर्स है, या फिर प्रॉपर जो पुबर्टी के बाद और मेनोपॉज के पहले की कंडीशन की जो प्रॉपर किसी भी वुमेन के लिए हम कहते हैं फर्टाइल एज, और दूसरे वर्ड में हम कहें तो रिप्रोडक्टिव, रिप्रोडक्टिव ईयर्स की पुबर्टी की समझो कि पुबर्टी का हम कंसिडर करते हैं 11 इयर्स और मेनोपॉज को हम कंसिडर करते हैं फोर्टीज़ और फिफ्टीज़ के अंदर। तो इन बिटवीन कि समझो कि 26 ईयर की एज में आपको ऐसा हुआ कि आपके पीरियड्स अचानक से आने बंद हो गए हैं और ये कंटिन्यूसली तीन महीने तक ऐसा होता है कि first month, second month, third month और फोर्थ मंथ स्टार्ट होता है, फिर भी NO PERIODS, NO PERIODS. तो ये कंडीशन को फिर मेडिकल टर्म्स में हम कहते हैं AMENORRHOEA, और उसको प्रॉपर ट्रीट करना ज़रूरी है because उसके कारण काफ़ी रिस्क रहते हैं, कॉम्प्लिकेशंस रहते हैं। तो इसका ट्रीटमेंट के बारे में हम डायग्नोसिस कैसे होता है ये ये VIDEO LECTURE में स्टडी करेंगे। तो AMENORRHOEA कॉमनली नेचुरल होता है during the pregnancy and lactation, but अलग-अलग जो रीजंस के कारण उसके अलावा भी AMENORRHOEA जो है वो हो सकता है। तो उसी के बारे में हम ये VIDEO LECTURE में डिटेल में स्टडी करेंगे कि जो दूसरे जो टाइप है AMENORRHOEA के उसकी हम ट्रीटमेंट कैसे करें, कि जो नेचुरल AMENORRHOEA तो प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान होता ही है, बट उसके अलावा जो AMENORRHOEA होता है उसको कैसे ट्रीट किया जाए। तो दो टाइप के AMENORRHOEA के, प्राइमरी एंड सेकेंडरी।
जो स्टूडेंट डायरेक्टली ये पार्ट टू देख रहे हैं उनको रिक्वेस्ट है कि ज़रूर से पहले आप पार्ट वन अच्छे से देख लें, जिससे आपको ये VIDEO LECTURE में और ज़्यादा समझ में आएगा। लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन करिए तो वहाँ से तुरंत आपको पार्ट वन की लिंक मिल जाएगी। पार्ट वन अच्छे से स्टडी कर लिए, उसके बाद ये पार्ट टू के अंदर उसके डायग्नोसिस और मेडिसिन्स के बारे में पढ़िए। तो ये जो कोजेज एंड रिस्क फैक्टर है वो सभी को हमने डिटेल में एक्सप्लेन किया था पार्ट वन के अंदर कि नेचुरल AMENORRHOEA होता है कॉन्ट्रासेप्टिव्स के कारण, मेडिकेशंस के साइड इफेक्ट के तौर पे, लाइफस्टाइल मेडि रिलेटेड फैक्टर्स की जैसे कि आप एक्सेसिव एक्सरसाइज करते हैं, स्ट्रेस लेते हैं, हार्मोनल इम्बैलेंस जैसे कि पॉलीसिस्टिक ओवेरी है आपकी, तो पॉलीसिस्टिक ओवेरी सिंड्रोम है जिसको पीसीओएस हम कहते हैं, या फिर थायराइड का प्रॉब्लम है कि थायराइड माल फंक्शन है, पिट्यूटरी ग्लैंड रिलेटेड प्रॉब्लम है, उसका ट्यूमर है, प्रीमेच्योर मेनोपॉज होता है, स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम जैसे कि structural abnormality of vagina, uterine scarring, या फिर लीक ऑफ रिप्रोडक्टिव ऑर्गन कि आपके बॉडी के अंदर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन ही प्रेजेंट नहीं है, या फिर उसके कोई पार्ट। तो ये सभी causes and risk factor detail में पार्ट वन में हमने समझाए हैं, इसलिए यहाँ पे फिर से उसका एक्सप्लेनेशन जो है वो हम नहीं देंगे, बट डिटेल में उसको एक्सप्लेनेशन के तौर पे समझना है तो पार्ट वन को ज़रूर से देखिए। साइन एंड सिम्टम्स हम देखें तो पहला साइन एंड सिम्टम्स तो यही है कि absence of menstrual periods, but उसके अलावा भी जो वुमेन्स के अंदर सिम्टम्स देखे जाते हैं AMENORRHOEA के अंदर, तो वो है milky nipple discharge, hair loss होता है, हेडेक होता है, vision change, excess facial hair, कि फेस पे एक्सेसिव हेयर जो है वो देखने को मिलते हैं, कि जहाँ पे यूजुअली वुमेन्स के अंदर हेयर नहीं होते वहाँ पे एक्सेसिव हेयर आपको देखने को मिलते हैं। पेल्विक पेन होता है, acne, vaginal dryness and night sweat. तो ABSENCE OF MENSTRUAL PERIODS और उसके साथ साथ समझो कि ये सिम्टम्स भी आपके अंदर डेवलप हो रहे हैं तो तुरंत से उसका अच्छे से करवा लेना चाहिए डायग्नोसिस। और डायग्नोसिस दो तरीके से होगा, एक तो साइन एंड सिम्टम्स के बेसिस पे होगा कि जिसको हम कहते हैं physical examination and medical history, और उसके अलावा उसके अंदर अलग-अलग टेस्ट परफॉर्म किए जाते हैं। तो शुरुआत करते हैं डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन से। तो अभी जो मैंने बात की वैसे history collection and physical examination based on the sign and symptoms.
कि आपका सबसे पहले तो आपके साइन एंड सिम्टम्स पूछे जाएंगे आपको कि आपको क्या कॉम्प्लिकेशंस हो रहे हैं, आपकी फिजिकल हिस्ट्री अच्छे से, फिजिकल एग्जामिनेशन के साथ साथ आपकी जो मेडिकल हिस्ट्री हम कहें तो वो अच्छे से कलेक्ट की जाएगी कि मेंस्ट्रुअल साइकिल का आपका क्या रूटीन था, as well as last menstrual periods आपको कब आया था, तो वो सब हिस्ट्री कलेक्शन के अंदर आएगा। कोई दूसरी आपको डिसीज़ है या नहीं, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम है या नहीं, तो वो सब अच्छे से physical examination as well as history collection की, जिसको हम कहते हैं मेडिकल हिस्ट्री, वो की जाती है। एज वेल एज जो साइन एंड सिम्टम्स उसके बेसिस पे भी आपको पता चलता है AMENORRHOEA के बारे में। बट ज़्यादा और डिटेल डायग्नोसिस के लिए कि जो हार्मोनल इम्बैलेंस के कारण शायद हुआ हो, हार्मोनल प्रॉब्लम्स के कारण ये हो रहा है, तो नेक्स्ट किया जाता है ब्लड टेस्ट। तो blood test determine the level of hormones की हार्मोन्स की जो लेवल की जो पिट्यूटरी ग्लैंड के हार्मोन की जो एफएसएच की जिसको हम कहते हैं फॉलिकल स्टिम्युलेटिंग हार्मोन की जो एफएसएच कहा जाता है, luteinizing hormone, thyroid stimulating hormone and prolactin and the ovaries के एस्ट्रोजन। तो ये सब हार्मोन्स का लेवल आपके अंदर कितना है, तो उसके लिए ब्लड टेस्ट जो है वो ज़रूरी बन जाता है। तो ब्लड टेस्ट सबसे पहले आ, किया जाता है कंफर्मेशन के लिए कि पहले तो हिस्ट्री और फिजिकल एग्जामिनेशन से तो चलो आपको कुछ अंदाज़ आ जाता है, बट वहाँ पे आप आगे कंफर्मेशन करने के लिए पेशेंट का ब्लड टेस्ट करते हैं। Next is diagnostic evaluation is by ultrasonography. Ultrasonography of pelvis may be performed to assess the abnormalities of genital tract or look for polycystic ovaries. कि आगे हमने कोजेस देखा था, रीज़न देखा था कि रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, स्ट्रक्चरल एबनॉर्मलिटीज़ हो, तो जब स्ट्रक्चरल कोई एबनॉर्मलिटीज़ है कि समझो कि यूटेरस के अंदर कोई प्रॉब्लम है, ओवेरी के अंदर कोई प्रॉब्लम है, तो उस वक्त प्रॉपर सोनोग्राफी करने से पता चल जाता है कि जिसके लिए अल्ट्रासोनोग्राफी परफॉर्म की जाती है कि जिससे आपको एग्जैक्ट पता चलता है। तो ये जो है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो यूटेरस का जो पोर्शन स्पेशली चेक किया जाता है। एंड सेकंड यहाँ पे जो आप देख सकते हैं ओवेरीज के रीजन में जो मार्क किया हुआ है तो उससे आपको पता चलता है कि ओवेरीज आपकी नॉर्मल है या नहीं, यहाँ पे सिस्ट फॉर्मेशन है या नहीं, तो वो चेक किया जाता है बाय प्रॉपर अल्ट्रासोनोग्राफी। कि अल्ट्रासोनोग्राफी से पता चलता है कि कोई एबनॉर्मलिटी है या नहीं, या फिर पॉलीसिस्टिक ओवेरीज है या नहीं, वो अच्छे से चेक किया जाता है बाय द अल्ट्रासोनोग्राफी. नेक्स्ट है, ज़रूरत पड़े तो CT scan and MRI, MRI of head to perform to exclude pituitary and hypothalamic cause of AMENORRHOEA. कि हमने देखा कि पिट्यूटरी ग्लैंड के जो हार्मोन्स है, कि हमने अभी जो बात की कि एफएसएच है, एलएच है, टीएसएच वगैरह की हमने बात की, तो follicle stimulating hormone, luteinizing hormone, thyroid stimulating hormone, तो ये जो टीएसएच वगैरह हार्मोन है वो यूजुअली सीक्रेट होते हैं, उनका जो कंट्रोलिंग पॉइंट है वो है पिट्यूटरी ग्लैंड। तो वो भी समझो कि डैमेज होती है या फिर उसके रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो भी आगे जाके ये हार्मोनल इम्बैलेंस होता है कि जो पिट्यूटरी ग्लैंड के रिलेटेड ट्यूमर है, कोई वहाँ पे और डिसीज कंडीशन ऐसी प्रोड्यूस हुई है रिगार्डिंग द पिट्यूटरी ग्लैंड, उसका कोई डैमेज है, तो वो चेक करने के लिए सीटी स्कैन या फिर एमआरआई जो है वो परफॉर्म किया जाता है पेशेंट का, कि जिससे हमें पता चलता है कि अगर पिट्यूटरी ग्लैंड के कारण ये AMENORRHOEA हो रहा है तो आप जो है वो पेशेंट की ट्रीटमेंट उस डायरेक्शन में स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये डायग्नोस्टिक इसीलिए कि आपको कौन से वे में उसकी ट्रीटमेंट करनी है पेशेंट की, कि समझे कि पिट्यूटरी ग्लैंड के रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आपकी ट्रीटमेंट का टारगेट फिर रहेगा ये पिट्यूटरी ग्लैंड। वैसे ही समझो कि स्ट्रक्चरल एबनॉर्मलिटीज़ है, तो जैसे हमने प्रीवियस स्लाइड में देखा कि आपको अल्ट्रासोनोग्राफी से जो पता चला है कि कोई स्ट्रक्चरल एबनॉर्मलिटी है, पॉलीसिस्टिक ओवेरी है, तो वो डायरेक्शन में आगे पेशेंट की आप ट्रीटमेंट करेंगे। तो डायग्नोसिस यहाँ पे मेन इंपॉर्टेंट है कि ये जो मेंस्ट्रुअल साइकिल रिलेटेड जितने भी डिसीज एंड डिसऑर्डर्स होते हैं उसमें ये डायग्नोसिस प्राइम इंपॉर्टेंट है, because diagnosis के बेस पे as well as sign and symptoms के बेसिस पे हम आगे मेडिसिन एंड ट्रीटमेंट डिसाइड करते हैं।
If the above test are inconclusive कि अगर जो आगे के जो आप टेस्ट करते हैं उसका आपको कोई कंक्लूजन नहीं मिल रहा तो एडिशनल टेस्ट में भी परफॉर्म। कि प्रीवियस स्लाइड तक हमने जो भी अलग अलग टेस्टिंग देखे कि आपने सिटी स्कैन भी किया, एमआरआई भी किया, अल्ट्रासोनोग्राफी की, ब्लड टेस्ट किया, फिजिकल एग्जामिनेशन की, उससे भी अभी तक आपको प्रॉपर कंक्लूजन पर आप नहीं पहुंचते कि AMENORRHOEA है, तो उसके लिए आप आगे अदर टेस्ट जो करेंगे, एडिशनल टेस्ट जो हम करेंगे वो है थायराइड फंक्शन टेस्ट। कि थायराइड फंक्शन टेस्ट के अंदर usually TSH as well as T three T four वगैरह के लेवल्स चेक किए जाते हैं कि जो थायराइड हार्मोन्स है हमारे। तो जब नॉर्मल कंडीशन होती है तो उस वक्त दोनों का जो लेवल है वो नॉर्मल होता है उसके रेंज में। जब हाइपरथायरॉयडिज्म होता है तो उस वक्त टीएसएच लो होता है and T three T four का लेवल हाई होता है। उससे कम्प्लीटली रिवर्स जब हाइपोथायरॉयडिज्म की ये T three T four low amount में सिक्रेट होते हैं उस वक्त टीएसएच का लेवल नॉर्मल से हाई हो जाता है। और जो सेकेंडरी हाइपोथायरॉयडिज्म होता है तो उसमें टीएसएच भी लो हो जाता है and T three T four भी लो होते हैं। तो अगर रीज़न थायराइड माल फंक्शन है कि थायराइड हार्मोन्स के अंदर डिस्टर्बेंस हुआ है, हाइपो या फिर हाइपरथायरॉयडिज्म है, तो उसके लिए थायराइड फंक्शन टेस्ट भी करना ज़रूरी है और उससे भी एक डायग्नोसिस हो सकता है AMENORRHOEA का। तो फिर आप वो रिलेटेड मेडिसिन स्टार्ट कर सकते हैं। समझो कि रीज़न है थायराइड प्रॉब्लम, तो जो थायराइड की जो मेडिकेशन है वो साथ में दी जाती है कि समझो कि आपको थायराइड के प्रॉब्लम के कारण मेंस्ट्रुएशन पीरियड्स डिले हो रहे हैं, तो वो डायरेक्शन में हम आपकी ट्रीटमेंट कर सकते हैं। उसके बाद है कि डिटर्मिनेशन ऑफ प्रोलैक्टिन लेवल, कि प्रोलैक्टिन लेवल है वो अच्छे से डिटरमाइन किया जाता है। Then हिस्टेरो एल्पिंजोग्राफ, ये खास समझिए आप कि कि जिसके अंदर कहा जाता है x ray test which examine the uterus. कि यहाँ पे बाजू में जो आप डायग्राम देख रहे हैं वो डायग्राम जो है वो स्पेशली कि हिस्टेरोस अल्पिंजोग्राम का आप देख रहे हैं यहाँ पे, कि समझो कि यहाँ पे तो यूटेरस का जो पोर्शन है तो वहाँ पे एचएसजी जो है विथ ब्लॉक ट्यूब की, समझो कि यहाँ पे देख सकते हैं कि ब्लॉक ट्यूब ब्लॉक है, कि जो फेलोपियन ट्यूब हम कहते हैं उसका ब्लॉकेज है तो वो पता चलता है हिस्टेरोस एल्पिंजोग्राम से। और ये भी एक अच्छा डायग्नोस्टिक फीचर बनता है AMENORRHOEA के लिए कि समझो कि यहाँ पे कोई ब्लॉकेज है, कोई एबनॉर्मलिटी है, तो भी आपको ये टेस्ट से पता चल जाएगा। नेक्स्ट है हिस्टेरोस्कोपी। एक और ऑप्शन है हमारे पास डायग्नोसिस का, वो है हिस्टेरोस्कोपी। तो हिस्टेरोस्कोपी में क्या किया जाता है कि जैसे हम एंडोस्कोपी करते हैं, कॉलोनोस्कोपी करते हैं, सेम लाइक that hysteroscopy के अंदर हिस्टेरोस्कोप यूज होता है। तो hysteroscopy is a procedure that allow your doctor to look inside your uterus in order to diagnose, in order to diagnose कि डायग्नोसिस करने के लिए आपके यूटेरस के अंदर अच्छे से चेक किया जाता है कि जो हिस्टेरोस्कोपी, कि hysteroscopy is a procedure that allow your doctor look inside your uterus in order to diagnose, कि अच्छे से डायग्नोसिस के लिए हिस्टेरोस्कोपी परफॉर्म की जाती है and it is done using hysteroscope. ये पॉइंट पे खास ध्यान रखिए आप कि ये पॉइंट अच्छे से याद रखना है कि हिस्टेरोस्कोपी करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट या फिर डिवाइस यूज़ होती है, कौन से मेडिकल डिवाइस यूज़ होती है। तो मेडिकल डिवाइस का जो नाम है वो है हिस्टेरोस्कोप। कि जैसे कॉलोनोस्कोपी के लिए कॉलोनोस्कोप यूज़ करते हैं, एंडोस्कोपी के लिए एंडोस्कोप यूज़ करते हैं, सेम लाइक that hysteroscopy के लिए हम यूज़ करते हैं हिस्टेरोस्कोप। तो हिस्टेरोस्कोप के जो स्पेशली वजाइनली किया जाता है कि a thin lighted tube that is inserted into the vagina to examine the cervix and inside the uterus. तो इसके आगे भी जो कैमरा होगा और वो कैमरा के कारण आपको उसके जो पिक्चर्स है, वीडियोस है, वो डायरेक्टली मॉनिटर के ऊपर या फिर उसके आपको इमेजेस मिलेंगे, जिससे प्रॉपर डायग्नोसिस होगा कि कौन से रीज़न के कारण AMENORRHOEA हो रहा है। तो ये एक डायग्नोस्टिक फीचर है हिस्टेरोस्कोपी। अब बात है मैनेजमेंट एंड ट्रीटमेंट के किस तरह से अब ये कंडीशन को हम ट्रीट करें कि AMENORRHOEA की ABSENCE OF MENSTRUAL PERIODS और NO PERIODS, कि completely there is NO PERIODS की जो कंडीशन प्रोड्यूस होती है, तो उसके लिए ट्रीटमेंट जो है वो based on its causes, symptoms और डायग्नोसिस के कौन से टाइप का कोज के कारण डायग्नोसिस हुआ है। तो एक है डोपामाइन एगोनिस्ट कि जो काफ़ी इफेक्टिव रहते हैं AMENORRHOEA के अंदर। सेकंड है हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी।
कि जिसको कहा जाता है HRT, hormone replacement therapy, dopamine agonist. Next is metformin, then oral contraceptives, next is medroxy progesterone. तो ये है ट्रीटमेंट और मैनेजमेंट। तो अब सभी को डिटेल में जानते हैं, क्योंकि ऐसा नहीं कि ये सभी किसी एक को ऊपर परफॉर्म की जाएंगे। Based on the causes, based on the symptoms, इनमें से कोई भी ऑप्शन जो है वो यूज़ किया जाता है टू ट्रीट the AMENORRHOEA. कि ये सब हमारे पास ऑप्शन है कि किस तरह से ट्रीट करें। तो सबसे पहला होता है कि डोपामाइन एगोनिस्ट, जैसे कि ब्रोमोक्रिप्टिन, कि जो ब्रोमोक्रिप्टिन जो मेडिसिन है कि जिसकी स्ट्रेंथ यूजुअली 2.5 mg और ये रहेगा आर एक्स ओनली, ये रहेगा आर एक्स ओनली। प्रॉपर आपको गायनेकोलॉजिस्ट को डायग्नोसिस करवा के उनके प्रिस्क्रिप्शंस के साथ ही ये मेडिकेशंस आपको अवेलेबल होगी। तो ब्रोमोक्रिप्टिन है कि जिसका ब्रांड नेम आप देख सकते हैं परलोडेल 2.5 mg tablets. Second है परगोलाइड परमैक्स, देख सकते हैं आप कि जिसकी जो स्ट्रेंथ है 250 माइक्रोग्राम्स की टैबलेट है या फिर 0.25 mg। ये दोनों आर एक्स ओनली रहेंगे। यहाँ पे लिखा है कि prescription only medicines, keep out of reach of the childrens, के बच्चों से दूर रखिए। और दूसरी बात कि prescription only R X only रहेंगे। They are effective in treating the hyperprolactinemia, कि हाइपर प्रोलैक्टेमिया के जो कंडीशन होती है उसको ट्रीट करने में यूज़ होती है। And in most women treatment with dopamine agonist medication restore normal ovarian endocrine function and ovulation. तो यहाँ पे आप पॉइंट समझिए कि जब आपका ओवेल्यूशन नॉर्मल हो जाता है, ओवेल्यूशन साइकिल नॉर्मल हो जाता है, एंडोक्राइन फंक्शन भी आपके नॉर्मल हो जाते हैं, तो ऑटोमेटिकली आपका जो AMENORRHOEA है वो भी ट्रीट हो जाएगा और आपके मेंस्ट्रुअल पीरियड्स जो है वो स्टार्ट हो जाएंगे और धीरे धीरे वो नॉर्मल भी हो जाएगा। तो हाइपरप्रोलैक्टेमिया कि जहाँ पे जो प्रोलैक्टिन जो है उसका लेवल समझो कि आपके अंदर इंक्रीज हो रहा है, हार्मोनल इम्बैलेंस हो रहा है, तो वो हार्मोनल इम्बैलेंस को प्रॉपर फिर से नॉर्मल करने के लिए डोपामाइन एगोनिस्ट क्लास की ड्रग्स जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। तो ब्रोमोक्रिप्टिन एंड परगोलाइड, तो ये एमसीक्यू के लिए भी काफ़ी आईएमपी रहेगा आपके लिए। For multiple choice question this is very very important pin point. आगे सीखते हैं इसी के अंदर सेकंड है hormone replacement therapy. Hormone replacement therapy की जिसको शॉर्ट में हम एचआरटी भी कहते हैं, हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरापी। तो हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरापी के अंदर स्पेशली जो it consisting of an estrogen and progestin can be use for women in whom estrogen deficiency remains because of ovarian function cannot be restored. तो जो हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरापी होती है उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं कि लाइक हेडेक एंड नोजिया जैसा होता है आपको, ब्लोटिंग होता है, इंडाइजेशन जैसा होता है, क्रैम्पिंग होता है, स्पोटिंग एंड वजाइनल डिस्चार्ज आपको देखने को मिलता है, fluid retention and breast pain. तो एचआरटी के कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, बट उससे जो हार्मोनल इम्बैलेंस था वो फिर से धीरे धीरे नॉर्मल होता है और कंडीशन ट्रीट हो जाती है। उसके बाद समझो कि उसका सिम्टम पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम के कारण समझो कि आपको हो रहा है AMENORRHOEA, कि metformin is a drug that is that has been successfully use in women with polycystic ovary syndrome to induce ovulation. कि ओवल्यूशन को इंड्यूस करने के लिए मेटफॉर्मिन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है कि जिसको पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम का प्रॉब्लम है। तो मेटफॉर्मिन की जो plain metformin 500 hundred M G without any combination of other oral hypoglycemic drugs की मेटफॉर्मिन हम जानते हैं कि डायबिटीज़ के अंदर प्रिस्क्राइब की जाती है, तो उसके अंदर कॉम्बिनेशन भी रहते हैं दूसरे एंटी डायबिटिक ड्रग्स का, बट यहाँ पे जो मेटफॉर्मिन को हम यूज़ करेंगे वो रहेगा plain metformin hydrochloride without any combination of other anti diabetics. तो ये खास आपको ध्यान रखना है कि इसका सेल्फ मेडिकेशन नहीं करना है। This is R X only, this is also the R X only.
कि खुद से ही आपको ये नहीं लेना है, प्रॉपर डायग्नोसिस करवा के कि आपका रीज़न समझे कि AMENORRHOEA का पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम है तो ही मेटफॉर्मिन और वो भी प्लेन विदाउट एनी कॉम्बिनेशन। तो ये दो तीन बार मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि कोई यहाँ पे गलती ना हो, मिस्टेक ना हो, तो only the plain metformin tablet कि वो फिल्म कोटेड हो या फिर सस्टेन रिलीज हो, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट ज़रूरी है metformin 500 M G only. So if the cause of AMENORRHOEA is PCOS then metformin is defective. तो जैसे हमने बात की थी कि कोजेज एंड सिम्टम्स के बेस पे, डायग्नोसिस के बेस पे हम आगे डिसाइड करते कि कौन से मेडिकेशंस प्रिस्क्राइब करें पेशेंट को। तो समझो कि ये रीज़न हमें मिलता है कि पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम के कारण AMENORRHOEA हो रहा है, NO PERIODS, इरेगुलर पीरियड्स है, ओवेरियन जो सिंड्रोम हम कहते हैं कि ओवेल्यूशन प्रॉपर नहीं हो रहा है, तो उसको अच्छे से इंड्यूस करने के लिए, नॉर्मल करने के लिए मेटफॉर्मिन काफ़ी इफेक्टिव है। उसके बाद ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स, कि कुछ केसेस में ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव सूट नहीं होते तो भी ये प्रॉब्लम होती है, बट कुछ लोगों को इन सम केसेस यही कॉन्ट्रासेप्टिव्स उनका ओवेल्यूशन साइकिल नॉर्मल भी करके देते हैं कि जब उनको प्रेग्नेंट नहीं होना है, कि who do not wish to become pregnant, कि वो अभी वो एज वो एज के अंदर है कि उनको अब आगे प्रेग्नेंट नहीं होना या फिर उनको प्रेगनेंसी को प्रिवेंट करना है और साथ में AMENORRHOEA को भी ट्रीट करना है, तो ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स उनको प्रिस्क्राइब की जाती है। In some cases oral contraceptive में भी prescribe to restore the menstrual cycle and to provide estrogen replacement to women with AMENORRHOEA who do not wish to become pregnant. कि यहाँ पे ये केस ऐसा है, not in all cases but only in some cases, कि जहाँ पे AMENORRHOEA भी है और उसको ठीक भी करना है और जो वुमेन है उसको प्रेग्नेंट नहीं होना है, who do not wish to become pregnant, तो उस वक्त आपको उसको जो ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव की जिसको हम दूसरे वर्ड में कहते हैं बर्थ कंट्रोल पिल्स, कि जो हमने डिटेल में ये लेक्चर एक बनाया था बर्थ कंट्रोल पिल्स, उसमें समझाया था कि टोटल 28 टैबलेट्स, जिसमें 21 जो होती है हार्मोनल टैबलेट और 7 जो है वो आयरन फॉलिक एसिड की रहेगी या फिर प्लेसिबो। तो डिपेंड करता है कि आयरन फॉलिक एसिड की है कि समझो कि एनीमिया वगैरह हो, आयरन फॉलिक एसिड की डेफिशिएंसी है, वो भी क्योर हो जाए, या फिर कुछ के अंदर वहाँ पे प्लेसिबोस भी होते हैं कि डायरेक्टली प्लेसिबो की लैक्टोज की टैबलेट हो या फिर ओनली उसके अंदर एक्सीपेंट ही हो, ड्रग्स प्रेजेंट ना हो। तो ये ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स भी प्रिस्क्राइब की जाती है कुछ केसेस के अंदर। नेक्स्ट है, ये पॉइंट खास समझना है कि बिफोर एडमिनिस्ट्रेटिंग ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव, कि ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स की थेरापी स्टार्ट करने से पहले, कि बिफोर ये खास कि डायरेक्टली आप ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव नहीं लेंगे देंगे, उसके पहले विड्रॉवल ब्लीडिंग जो हम कहते हैं is induce, withdrawal bleeding is induce with an injection of progesterone, कि जो प्रोजेस्टेरॉन के जो इंजेक्शन दिए जाते हैं कि जिसका ब्रांड नेम है मेड्रोक्सी प्रोजेस्टेरॉन एसीटेट इंजेक्शन, की जो सस्पेंशन है एज पर यूएसपी 150 mg पर ml, और ये भी रहेगा आर एक्स ओनली, या फिर उसकी ओरल एडमिनिस्ट्रेशन टैबलेट की जो 5 से लेकर 10 mg के स्ट्रेंथ में रहती है, ये वाली R X only medroxy progesterone acetate tablet 10 mg या फिर 5 mg की स्ट्रेंथ वाली R X only for 10 days. 10 दिन तक चाहे आपको इंजेक्शन की थेरेपी या फिर ये टैबलेट्स की, तो बेटर टैबलेट भी प्रीफर करते हैं लोग कि जिनको इंजेक्शन नहीं लेना तो वो टैबलेट का भी ऑप्शन है, और टैबलेट नहीं लेनी और इंजेक्शन प्रीफर करने तो इंजेक्शन का भी ऑप्शन है, दोनों ऑप्शन अवेलेबल है यहाँ पे। तो जो विड्रॉवल ब्लीडिंग स्टार्ट करवाने के लिए to induce the withdrawal bleeding, कि ये नॉर्मल पीरियड्स नहीं है बट ये हार्मोन्स के कारण इंड्यूस किया हुआ कि आपको जो हार्मोनल की टैबलेट्स दी जाती है उसके इंजेक्शन दिए जाते हैं, जिसके कारण जो विड्रॉवल ब्लीडिंग होगा तो उसके लिए ये दिया जाता है medicines before administering oral contraceptives. Your period, your period on the contraceptive pill is actually called the withdrawal bleeding. कि जो पीरियड स्टार्ट होते हैं या फिर जो ब्लीडिंग होती है due to This medications के जो प्रोजेस्टेरॉन के जो इंजेक्शन देते हैं आपको या फिर उसकी टैबलेट और उसके कारण जो इंड्यूस होता है ऑटोमेटिकली नेचुरली नहीं होता बट मेडिसिन्स के कारण हम इंड्यूस करवाते हैं तो वो कहा जाता है विड्रॉवल ब्लीडिंग। तो ये पहले कराना ज़रूरी है बिफोर एडमिनिस्ट्रिंग the contraceptive. और एक बार समझो कि ये विड्रॉल ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाता है और फिर वो बंद भी होता है, उसके बाद जो है वो आगे ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स का जो रेगुलर कोर्स है वो स्टार्ट किया जाता है कि जो 28 टैबलेट्स होती है और वो प्रॉपर डे वाइज जो है वो ली जाती है। तो ये था management and treatment by contraceptives. Next है कि some pituitary and hypothalamic tumours कि कुछ केसेस में हमने डायग्नोज करते हैं कि पिट्यूटरी एंड हाइपोथैलेमिक ट्यूमर्स के कारण पेशेंट को ऐसा हो रहा है तो उस वक्त आपको सर्जरी की ज़रूरत है। कि in some pituitary and hypothalamic tumours may require the surgery and in some cases also the radiation therapy. कि रेडिएशन थेरापी से भी आप कर सकते हैं treat as well as pituitary and hypothalamic tumours को ट्रीट करने के लिए surgery. Women with intrauterine adhesions, intrauterine adhesions require dissolution of the scar tissue. कि जो हमने बात की कि इंट्रायूटेराइन जो स्केयर फॉर्मेशन होते हैं, कि जो यहाँ पे जो स्केयर टिश्यू डेवलप होती है उनको फिर से डिसॉल्व करवा देना भी ज़रूरी है, उनको वहाँ से कम्प्लीटली रिमूव करके नॉर्मल यूटेराइन लाइनिंग करना ज़रूरी है। तो उसके लिए भी प्रॉपर मेडिकेशंस या फिर सर्जरी की जाती है कि जिससे वो रिमूव हो जाए। And treatment for secondary AMENORRHOEA depending on the cause may include the medical और सर्जिकल ट्रीटमेंट और ए कॉम्बिनेशन ऑफ टू। तो यहाँ से आपको ये कंक्लूजन मिला होगा कि जो प्राइमरी AMENORRHOEA तो हमने देखा कि जो प्राइमरी AMENORRHOEA तो क्या था, नेचुरल था, तो वो तो नेचुरल कि मेनोपोज जब होता है उस वक्त भी नेचुरली पीरियड्स आना बंद हो जाते हैं और during the breast feeding and also during the pregnancy, तो ये नेचुरली है, उसके लिए कोई मेडिकेशंस देने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई सर्जरी करने की। ऑटोमेटिकली वो पीरियड्स के बाद मेंस्ट्रुएशन साइकिल स्टार्ट हो ही जाता है, या फिर मेनोपोज में तो ऑटोमेटिकली वो बंद ही हो जाता है after the forties and fifties. But जो उसके पहले कि एक बार मेंस्ट्रुएशन साइकिल स्टार्ट हो भी गया और उसके बाद अचानक से बंद हो गया है कि जो हम कहते हैं सेकेंडरी AMENORRHOEA, तो उसका जो कंक्लूजन हम बनाए कि अभी तक जितनी भी हमने स्टडी की तो उसके बेसिस पे तो ट्रीटमेंट रहती है बेस्ड ऑन द कोज कि कौन से कोज के कारण AMENORRHOEA हुआ है तो स्पेशली वो ही मेडिकेशन हम टारगेट करेंगे, बाकी के यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। कि जिसके अंदर मेडिकल और सर्जिकल ट्रीटमेंट या फिर दोनों का कॉम्बिनेशन। तो ये था हमारा detail lecture regarding amenorrhoea. So thank for watching. ज़रूर से वीडियो को लाइक करिए, जो भी कोई आपको क्वेरीज हो, सजेशंस हो, कमेंट करिए कमेंट बॉक्स के अंदर, वीडियो को शेयर करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करिए and turn on bell notification to get the notification of our each and every lecture. So ज़रूर से लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब कर लीजिए एंड जो भी आपकी कमेंट्स है वो valuable comments, suggestions comment box के अंदर कमेंट करिए। तो व्हाट्सएप ग्रुप की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, ये वाले नंबर पे मैसेज करके व्हाट्सएप ग्रुप्स ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक्स अवेलेबल है PHARMAROCKS ऐप की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो ज़रूर से डाउनलोड करिए ऐप PHARMAROCKS, एक्सेस करिए study material, test series and video lecture. So good luck and all the best.